हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Easy kitchen hacks में। आज हम electric rice cooker में कुछ अलग ही बनाने वाले हैं। हमेशा ही मैं किसी तरीके की राइस या फिर ग्रेवी इस तरीके की रेसिपी आपके साथ शेयर करती रही हूँ, तो मैंने सोचा आज कुछ नया ही आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। यहाँ पे मैंने ले लिया है एक कप बेसन और उतना ही पानी जितना हमने बेसन लिया है। अब एक बड़ा सा बर्तन ले लेंगे, इसमें हम डाल देंगे बेसन, थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे हम इसके अंदर, नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार, और यहाँ पे ले लिया है मैंने एक चम्मच चीनी, ये पाउडर चीनी है, इसे अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका एक बैटर बना करके हमें तैयार करना है। पानी मैंने जितना लिया है उसका आधा ही इस्तेमाल होने वाला है, पूरा इस्तेमाल नहीं होगा, लेकिन हमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इस तरीके का बैटर बना लेना है, कंसिस्टेंसी ऐसी रखनी है। देखिए इतना पानी बच गया है यहाँ पे। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच ऑयल, कोई भी कुकिंग ऑयल आप डाल सकते हैं, और एक बार वापस से अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसे हम पाँच मिनट के लिए ढक करके साइड में रख देते हैं, बाकी तैयारी करते हैं आगे की हम। राइस कुकर में अब हम डाल देंगे एक गिलास पानी, इसे ऑन करेंगे और इसे ढक करके पानी को बॉईल होने देंगे या फिर थोड़ा सा गर्म होने देंगे। जब तक पानी गर्म हो रहा है हम यहाँ पे ले लेते हैं एक टीन, तो मैंने टिफ़िन ले लिया है स्टील का, और इसमें हम अच्छे से ऑयल लगा के इसे ग्रीस कर लेंगे। हर तरफ से अच्छे से ग्रीस करना है। इसे साइड में रख देते हैं। अब लास्ट में हम इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा, इसमें डाल देंगे एक चम्मच पानी और इसे अच्छी तरीके से फेंटेंगे एक मिनट के लिए। एकदम स्मूथ बैटर बना करके तैयार करना है, बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो ये देखिए एकदम बढ़िया सा बैटर बन गया है, टिफ़िन में हमने डाल दिया है और अब इसे हम electric rice cooker में रखेंगे। लेकिन उससे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक कटोरी रखेंगे और ये जो छन्नी आप लोग पूछते हैं कि electric rice cooker की छन्नी का क्या इस्तेमाल करें, तो इस तरीके से कोई भी स्टीमिंग आप करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। छन्नी के ऊपर मैंने रख दिया टिफ़िन और इसे हमने ढक दिया। पूरे पंद्रह मिनट तक इसे मैंने स्टीम होने दिया और देखिए अच्छी तरीके से फूल गया है और थोड़ा सा फट भी गया है फूल के। अब इसे निकाल लेते हैं हम बाहर, इसे थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद बस इसे इस तरीके से पलटते ही इतने अच्छे से हमने ऑयल लगा के ग्रीस किया था टिफ़िन को कि हमें चक्कू वगैरह से कट नहीं करना पड़ा और आराम से ये निकल गया। ये देखिए चिपका भी नहीं है बिल्कुल भी। अब क्या करेंगे, इसे हम छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। तो बहुत ज़्यादा छोटे पीसेस भी नहीं चाहिए और बहुत बड़े पीसेस भी नहीं चाहिए, मीडियम साइज़ के पीसेस कट करेंगे। सॉफ्ट सॉफ्ट पीसेस बन करके तैयार है, आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, पर ये अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, इसमें आगे का स्टेप भी हमें करना है जिससे ये और ज़्यादा टेस्टी बनता है। अब वो मुझे थोड़े से कम लग रहा है तो मैंने एक छोटे से बर्तन में और एक छोटा पीस ढोकले का बना लिया। ये देखिए ये भी अच्छे से रेडी हो गया है। अब यहाँ पे पॉट में हम डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। ऑयल को अच्छी तरीके से हम पहले गरम कर लेंगे। इसके बाद इसके अंदर डालेंगे मस्टर्ड सीड्स मतलब राई, और राई को हम थोड़ा सा चटक जाने देंगे।
अब डालेंगे थोड़ी सी हींग और मिर्ची और कड़ी पत्ता भी हम इसमें ऐड कर देंगे। अब देखिए electric rice cooker में बेस में जो है ना थोड़ा सा उठा हुआ रहता है, इसलिए सारा ऑयल जो होता है साइड में चला जाता है। तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा हिलाते डुलाते हुए सारी चीज़ों को पका लेना है। जैसे ही मिर्ची, कड़ी पत्ता सब कुछ भुन जाए, आपको लगे सारा फ्लेवर जो है ऑयल में आ गया है, तब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच तिल। ये सफ़ेद वाली तिल है, बिल्कुल ऑप्शनल है, नहीं है तो नहीं डालेंगे तो भी चलेगा। अब इसमें डाल देंगे आधा ग्लास पानी और इसमें मैं डाल रही हूँ चार चम्मच चीनी, शुगर, और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और चीनी के मेल्ट होने तक हम इसे पकाएंगे। तो मैं ढक देती हूँ ताकि फटाफट से ये कुक हो जाए और हमारी चीनी मेल्ट हो जाए। तो ये देखिए अच्छा उबाल आ चुका है, एक मिनट के लिए हमने इसे पका लिया था। अब ये बिल्कुल रेडी है, ये हमारी चाशनी बन करके बिल्कुल रेडी है, जो कि हमें डालना है ढोकले में, ठीक है, बेसन में डालना है। इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है और एकदम जूसी बन करके तैयार होता है हमारा dhokla. इसमें मैं नींबू निचोड़ रही हूँ, तो एक नींबू मैं निचोड़ दे रही हूँ। और आपको इसे गैस बंद करने के बाद, मतलब electric rice cooker को बंद करने के बाद ही निचोड़ना है, नहीं तो फिर ये थोड़ा सा कड़वा टेस्ट देने लग जाएगा आपको। अच्छे से नींबू निचोड़ के मिक्स कर लिया। अब इसे हम इस तरीके से धीरे धीरे, ये चाशनी को हमें धीरे धीरे इस तरीके से डालते रहना है ताकि चाशनी पूरी की पूरी ढोकले के अंदर आ जाए। जैसे कि हम चाशनी में गुलाब जामुन को डुबो करके रख देते हैं ताकि एकदम सॉफ्ट, जूसी और नरम नरम बन करके तैयार हो, बिल्कुल उसी तरीके से हमें ढोकले के साथ भी करना होता है। जितना चाशनी हमने बनाया है पूरा का पूरा धीरे धीरे इसके ऊपर डालते रहेंगे और उसे पूरा पिला देंगे। ये देखिए बहुत ज़्यादा सॉफ्ट, स्पॉन्जी और बहुत ही टेस्टी बन करके ये तैयार हुए थे। मुझे तो बड़े पसंद आए। आप भी इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। अगर ये रेसिपी ट्राई करने के बाद अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।